Good morning friend, welcome back to my channel. और बताइए कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मैं आपके साथ अपना Karwachauth Vlog शेयर करने वाली हूँ। वैसे ये व्लॉग जो है मैं कल शेयर करने वाली थी, लेकिन कल जो है मेरे सिर में इतना दर्द हो रहा था कि मैं जो है वीडियो एडिट नहीं कर पाई थी, इसलिए व्लॉग जो है आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो प्लीज़ उसके लिए सॉरी। और यहाँ पर जो है लगभग साढ़े दस का टाइम हो रहा है और मैं नहा धोकर आ गई हूँ। इससे पहले का व्लॉग मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी थी और अब मैं यहाँ पर पूजा की तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने जो भी पूजा का सामान था वो सब लगा लिया है और मैंने यहाँ अलमारी में लगाया है, क्योंकि नीचे अगर चौकी लगाती तो अभी जो है सारा सामान इधर उधर कर देता, इसलिए मैंने जो है अलमारी में ही यहाँ लगा लिया था, जिससे कि सब चीज़ें जो है सेफ़ रहें। और यहाँ पर जो है मैंने अपना जो करवा है वो भर कर रख लिया है, साथ में एक लोटा भी भर कर रख लिया है सूर्यदेव पर जल चढ़ाने के लिए। और यहाँ पर मैंने उनमें जो है कलावा बांध दिया है। अब मैं स्वास्तिक बना लेती हूँ और उसके बाद जो है अपनी पूजा वगैरह कर कर मैं जाऊँगी बाहर लोटा चढ़ाने के लिए। तो मॉर्निंग का जो भी रूटीन था करवा चौथ के दिन का, वो मैं आपके साथ ऑलरेडी पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। अगर वो व्लॉग आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दिया जला दिया है और पूजा मेरी जो थी दिन की वो हो गई है। अब मैं आ गई हूँ बाहर सूर्यदेव को लोटा चढ़ाने के लिए। तो हमारे यहाँ जो है इसी तरह से पूजा होती है। जो भी मैं अपने घर परिवार में देखती आई हूँ उसी तरह से जो है मैं पूजा करती हूँ। तो प्लीज़ कमेंट मत कीजिएगा कि ऐसे नहीं होता है, वैसे नहीं होता है। और यहाँ पर पूजा वगैरह करने के बाद मैं अपना बैठ गई थी मंगलसूत्र बनाने के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अभी ने मेरा मंगलसूत्र तोड़ दिया था, तो वही मैं जल्दी से बना लेती हूँ, क्योंकि बिना मंगलसूत्र पहने तो सच में बहुत ही अधूरा अधूरा लगता है। तो बस वही मैं यहाँ पर जो मंगलसूत्र था वो मैंने अपना बना लिया है, आप देख सकते हैं। और मैं ज़्यादातर जो मंगलसूत्र होता है अपना घर पर ही बनाती हूँ, टूट जाता है तो तो आप देख सकते हैं सारा जो सामान है वो मैं घर पर रखती हूँ। और मंगलसूत्र बनाने के बाद यहाँ मैंने मेहंदी लगा ली है। मेरे एक हाथ पर जो है मेहंदी रह गई थी और दूसरे वाले हाथ पर भी जो है मैंने आज ही सुबह ही लगाई थी मेहंदी, आपने मेरे इससे पहले वाले व्लॉग में देखा होगा। और इसके बाद जो है यहाँ पर अभी रोने लगा था तो मैं उसको यहाँ पर सुला देती हूँ। और बीच में जो है आंटी आ गई थी तो थोड़ा जो है वो बैठी नहीं थी, तो उसमें जो है थोड़ा टाइम था वो निकल गया। उसके बाद बाबू ट्यूशन चली गई थी, तो फिर मैं अभी को सुलाने के बाद यहाँ अपने जो काम हैं वो लग गई हूँ तैयारी में, क्योंकि धीरे धीरे कर लूँगी, क्योंकि फास्ट वाले दिन जो है एकदम से लगे रहो तो काफ़ी थकान हो जाती है, तो आराम आराम से कर लेते हैं तो जो है वीकनेस नहीं आ पाती है। और अभी का भी कुछ पता नहीं रहता है कब रोने लग जाए, तो आराम आराम से जो है मैंने अपने सारी जो तैयारी थी वो कर ली थी। ये खीर का जो भी सामान है मैंने रेडी कर लिया है। यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स वगैरह कट कर लिए हैं और साथ में सब्जी के लिए टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है। प्याज मैंने नहीं डाला है। और यहाँ पर जो साबूदाना था वो मैंने सोख कर कर रख दिया था। मैं बनाने वाली हूँ साबूदाने की खीर, क्योंकि हस्बैंड को साबूदाने की खीर खानी थी तो इसलिए चावल की खीर नहीं बना रही हूँ। और यहाँ पर आलू गोभी मटर मैंने तैयार कर कर रख दी है सब्जी के लिए। और यहाँ पर मैंने सभी जो मसाले थे वो ले लिए हैं और मैं थोड़ा पानी डाल दिया है जिससे कि मसाले जो हैं अच्छे से फूल जाएं। तो अब धीरे धीरे हम अपनी जो है चीज़ें बना लेते हैं। तो ज़्यादा कुछ नहीं बनाने वाली हूँ क्योंकि अभी की वजह से जो है काफ़ी प्रॉब्लम होती है, तो वो जो है परेशान करता है। और अभी दो दिन उसकी तबीयत ख़राब रही थी, जैसा कि मैंने आपके साथ शेयर किया था, तो इतना खेल भी नहीं रहा है। खेलता है जब तक खेलता है और रोने लगता है तो फिर जो है बहुत रोता है, चुप नहीं होता है। तो इसलिए ज़्यादा कुछ जो है मैंने नहीं बनाया था। बस पूजा के लिए जो कढ़ी बनती है वो बनाई थी और पूड़ियाँ और सब्जी और खीर बनाई थी, जो ज़रूरी होता है बस वही बनाया था। और मिठाई जो है हस्बैंड ले ही आए थे, तो ज़्यादा चीज़ें मैंने नहीं बनाई थी। तो यहाँ पर जो मसाला था वो मैंने अच्छे से भून लिया था और सब्जी डालकर नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। और यहाँ पर जो है रेसिपी मैंने काफ़ी अच्छे से शेयर नहीं की है क्योंकि वही सारी रेसिपी हैं जो मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो यहाँ पर जो है स्पीड मैंने थोड़ी बढ़ा दी थी, बस आपको दिखाना था। रेसिपी जो है ऑलरेडी आप सभी देख ही चुके हैं, वही सब चीज़ें हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने दूध ले लिया था और सब्जी एक साइड बनने के लिए रख दिया है। इस इधर दूध में जो है साबूदाना डाल दिया था और साबूदाना गल गया था। उसके बाद मैंने चीनी और ड्राई फ्रूट्स थे वो सब साथ में ही डाल दिए थे और इसको जो है अच्छे से हम पका लेंगे। और उस साइड हमारी जो है सब्जी भी बन रही है। और इस साइड हम जो है अपना कढ़ी के लिए जो बेसन है वो तैयार कर लेते हैं। तो पहले पकौड़ियाँ बनाऊंगी, उसके लिए थोड़ा सा बैटर तैयार कर लिया है। और इधर हमारी खीर भी बनकर रेडी हो गई है और सब्जी थी वो भी हमारी बन गई है। तो हमने गैस को कर दिया है ऑफ और अब हम जो है अपनी कढ़ी के लिए पकौड़ियाँ सेक लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मेरा जो वॉइस है थोड़ा अलग लग रहा होगा क्योंकि मुझे जो है काफ़ी तेज़ जुकाम हो रहा है और इसी वजह से जो है कल मेरे सिर में काफ़ी दर्द हो रहा था। पूरे दिन मेरे सिर में और आंखों में इतना तेज़ दर्द रहा कि मैं क्या बताऊं आपको। और आज जो है मुझे काफ़ी तेज़ जुकाम हो गया है, जिसकी वजह से जो है मेरा गला थोड़ा ख़राब है, तो प्लीज़ उसको इग्नोर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पकौड़ी सेकने के बाद मैंने जो है कढ़ी बनने के लिए रख दी है और यहाँ पर कढ़ी हमारी ऑलरेडी बन गई है, आप देख सकते हैं। तो कढ़ी मैंने ज़्यादा नहीं बनाई है, थोड़ी ही बनाई है। और उसके बाद जो है यहाँ पूजा के लिए मैंने आठ पूड़ी सेक ली थी छोटी छोटी, जिन्हें हमारे यहाँ अठियावरी कहते हैं। आपके यहाँ कहते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। वैसे ये और थोड़ी छोटी बनाई जाती हैं, लेकिन मुझसे ज़्यादा छोटी नहीं बनी तो ये इतनी बड़ी हो गई। तो पूजा के लिए आठ अठियावरी सेक ली हैं और यहाँ पर हमारा जो भी सामान था वो रेडी हो गया है। और बस पूड़ियाँ तलने को रह गई हैं तो वो मैं बाद में बना लूँगी, जब हम खाएंगे गर्मा गर्म तभी सेक लूँगी। तो यहाँ पर पूड़ियाँ रेडी हो गई हैं और सब्जी ये है कढ़ी, आप देख सकते हैं, और साथ में ये है साबूदाने की खीर। तो सभी चीज़ें रेडी हो गई हैं। अब मैं जाऊंगी रेडी होने के लिए, तैयार होने के लिए।
तो फ्रेंड्स अब जो है छः बजकर और पैंतीस मिनट हो गई हैं और मेरा खाना पीना सब बन गया है, जैसा कि मैंने अभी आपके साथ जो है शेयर किया है। बस पूड़ियाँ सेकनी रह गई हैं तो मैं मैं बाद में सेक लूँगी पूजा वगैरह करने के बाद। तो अब मैं जाती हूँ जल्दी से हाथ मुँह धुलने और हाथ मुँह धुलने के बाद अब मैं करती हूँ अपने रेडी होने की तैयारी, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं मैं साड़ी जो है बहुत कम वेयर करती हूँ तो साड़ी पहनने में मुझे थोड़ा टाइम लगता है और भी जो है तैयारी करनी है। तो अब जल्दी से मैं हाथ मुँह धुलने जाती हूँ और रेडी होती हूँ, उसके बाद फिर पूजा भी करनी है। पूजा कर कर फिर आराम से बैठ जाएंगे, फिर जब चंद्रमा निकल जाएगा तो फिर चंद्रमा की जो पूजा होती है वो हम कर लेंगे। तो अब जो है सुबह से तो कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन जैसे जैसे अब जो है टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे जो है काफ़ी प्यास लग रही है, बहुत तेज़ जो है गला सूख रहा है। और अभी जो है काफ़ी परेशान कर रहा था आज, बहुत मुश्किल से जो है मैंने सब काम निपटा पाए हैं। तो हस्बैंड आ गए थे ऑफिस से, तो फिर वो चले गए थे मिठाई लेने के लिए, और उसके बाद जब वो आ गए तो मैंने अभी को और बाबू को उनके साथ भेज दिया है बाहर घूमने के लिए, जिससे कि मैं आराम से रेडी हो सकूं और अपने जो भी काम है वो निपटा सकूं। तो वो सभी गए हैं बाहर घूमने के लिए और मैं ज़्यादा देर नहीं करती हूँ, अब जाती हूँ जल्दी से, फिर मैं भी जो है रेडी होती हूँ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अपना हाथ मुँह वगैरह धुलकर आ गई थी और उसके बाद मैंने अपने जो टोरिंग थे वो चेंज कर लिए हैं। और अब मैं यहाँ पर लगा लेती हूँ आलता, क्योंकि अगर साड़ी पहन लूँगी उसके बाद लगाऊँगी तो फिर मुझसे जो है नहीं लगाया जाएगा सही से। तो इस वजह से मैं पहले आलता और नेल पेंट लगा लेती हूँ। आप देख सकते हैं अभी नेल पेंट भी नहीं लगा है, तो पहले आलता लगा लूँगी, उसके बाद जो है मैं नेल पेंट लगा लूँगी। और सच में इतना जो है भागम भाग हो गया, फिर भी इतना जल्दी किया था, फिर भी उसके बाद क्योंकि अभी आ गया था तो फिर वो रोने लगा था। तो मेरे जो है पैरों पर तो मैंने आलता लगा लिया था, वो सॉरी नेल पेंट लगा लिया था, लेकिन मेरे जो हाथों में नेल पेंट नहीं लगा था और मुझे पता ही नहीं चला कि मैंने हाथों में नेल पेंट नहीं लगाया है। जब मैंने शॉर्ट्स वीडियो बनाई और वो वीडियो देखी तब मुझे पता चला कि मैंने हाथों पर तो नेल पेंट लगाया ही नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं रेडी हो गई हूँ और अब मैं यहाँ पर जो अपनी शाम की पूजा होती है वो कर लेती हूँ। और यहाँ पर जो है मैंने माता का श्रृंगार है वो सुबह ही रख दिया था और मेरे जो है ससुर जी नहीं हैं, इसलिए मैं सासू माँ के लिए जो है श्रृंगार नहीं रखती हूँ। उन्हें साड़ी और चूड़ियाँ मैं दिला आई थी जब मैं घर पर गई थी तभी। तो यहाँ पर बस मैंने जो मीठा वाला करवा होता है वो रख लिया है और उसमें जो है पाँच सौ रुपये रख लिए हैं, क्योंकि कपड़े मैं उन्हें ऑलरेडी दिला ही चुकी हूँ। तो जब भी कभी आना जाना होगा तो करवा और रुपये जो है मैं उन्हें दे आऊँगी। तो यहाँ पर जो भी मेरी शाम की पूजा थी करवा माता की और भोलेनाथ पार्वती की, वो हो गई है। अब हम आराम से बैठेंगे और चंद्रमा निकलने में जो है अभी थोड़ा टाइम है, तो जब तक जो है हम अपना आ, <laughs> मैंने जो है थोड़ी शॉर्ट वीडियो वगैरह बनाई थी इतने टाइम में। और आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो अपने करवा थे वो भी चेंज कर लिए हैं।
तो मैं जो है काफ़ी आप देख सकते हैं कि इतने दिनों से आप मेरे व्लॉग्स देख रहे हैं तो मैं जो है बहुत ही सिंपल रहती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा मेकअप वगैरह करना जो है अच्छा नहीं लगता है। और करवा चौथ का ही दिन एक ऐसा होता है जब मैं जो है इतना मेकअप करती हूँ, फिर भी मैं बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करती हूँ, जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं वही करती हूँ। आप देख सकते हैं ये है मेरा लुक। और मैंने जो है इतने मन से वो नथ मंगाई थी, लेकिन जो है वो बार बार फिसल कर गिरी जा रही थी, तो इसलिए फिर वो है मैंने उतार कर रख दी थी। बस शॉर्ट वीडियो बनाई थी, उतनी देर के लिए मैंने पहन ली थी, उसमें भी जो है वो बार बार गिर रही थी, तो फिर वो मैंने निकाल कर रख दी। इतने मन से मैंने मंगाई थी लेकिन मैं पहन नहीं पाई। तो यहाँ पर देख सकते हैं चंद्रमा भी निकल आया था, तो बाहर आ गए हैं हम पूजा करने के लिए। तो जल्दी से हम अपने चंदा मामा की और पति देव की पूजा कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से हमारे यहाँ पूजा होती है जैसे मैं कर रही हूँ। तो मैंने जो है छलनी में चंदा मामा को और पतिदेव को देख लिया था, उसके बाद जो है जल चढ़ा दिया है। और उसके बाद हमारे यहाँ ये जो सात सीकें होती हैं ये इस तरह से फेरी लेकर और सात तरफ फेंकी जाती हैं। तो मैं यहाँ पर वही फेरी लगा रही थी। तो ऐसा किस किस यहाँ किस किस के यहाँ पर होता है मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा, क्योंकि सभी के यहाँ के अलग अलग रीति रिवाज अलग अलग नियम होते हैं। तो इस तरह से किसके यहाँ होता है तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। तो पूजा वगैरह होने के बाद यहाँ पर मैंने हस्बैंड को मिठाई खिला दी थी और उन्हें भी, उन्होंने भी मुझे पानी पिला दिया था। फिर हम लोग आ गए हैं अंदर। आप देख सकते हैं इस तरह से करवा और दिया हम बाहर ही छोड़ आते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमारी पूजा हो गई है और अभी अभी जस्ट हम लोग पूजा कर कर आए हैं अंदर और टाइम जो है वो हो गया है पौने नौ। तो यहाँ पर जो है चंद्रमा थोड़ा लेट दिखाई देता है क्योंकि यहाँ पर जो है चारों तरफ पेड़ पौधे हैं काफ़ी लंबे लंबे, तो चंद्रमा जो है काफ़ी लेट यहाँ पर दिखाई दिया था और जगह जो है जल्दी निकल आया था, पटाखों की आवाज़ें आने लगी थी, बट यहाँ पर काफ़ी लेट दिखाई दिया। और जब पूरा ऊपर आ गया था तभी मैंने देखकर जो है पूजा की है। और अब बस कपड़े चेंज करूंगी क्योंकि अब जो है ज़्यादा देर कपड़े नहीं पहने जा रहे हैं। उसके बाद जाऊंगी किचन में, खाना तो रेडी है जैसा कि आप सभी को पता है, बस पूड़ियाँ तलनी हैं तो फटाफट से जाऊंगी कपड़े चेंज करके पूड़ी तलने और फिर हम लोग जो है करेंगे डिनर। और काफ़ी देर भूख लगी है और प्यास भी काफ़ी लगी थी तो पानी तो मैंने पी लिया है, बस अब जो है खाना खाने को रह गया है तो जल्दी से मैं जाती हूँ किचन में। और काफ़ी बढ़िया रहा आज का दिन, काफ़ी अच्छे से जो है हो गई आ, हमारी करवा चौथ। आप सभी की करवा चौथ कैसी रही मुझे कमेंट कर कर जो है ज़रूर बताइएगा। और मैं कैसी लग रही हूँ आज इस गेटअप में ये भी कमेंट कर कर जो है ज़रूर बताइएगा। मैं जो है बहुत कम ही साड़ी वेयर करती हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं, काफ़ी टाइम लग गया था मुझे जो है रेडी होने में। तो चलिए अब जल्दी से जो है चेंज कर लेती हूँ, उसके बाद जाती हूँ खाना बनाने के लिए। खाना क्या बस पूड़ियाँ तलनी हैं तो बस चलती हूँ और यही करूँगी इस व्लॉग का एंड। आशा करूँगी आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night.